नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
उत्तराखंड की सिलक्यारा डांडरगांव टनल में सोमवार से वर्टिकली ड्रिलिंग के साथ मैन्युअली हॉरिजेंटल भी शुरू हो सकती है। 16 दिन में फंसे 41 मजदूरों तक पहुँचने के लिए 86 मीटर वर्टिकल ड्रिलिंग होनी है। 20 मीटर खुदाई हो चुकी है। उधर सिलक्यारा की तरफ से फंसी ऑगर मशीन को सुबह काट कर बाहर निकाल लिया है। कल शाम से इसे प्लाज्मा कटर से काटा जा रहा था। पूरी रात यह काम चला। भारतीय सेना के कोर ऑफ इंजीनियर्स और मद्रास सेपर्स की यूनिट इस काम से जुटी थी। सुबह जैसे ही कामयाबी मिली, ये लोग खुशी से झूम उठे। अब उम्मीद की जा रही है कि इस जगह से फिर मैन्युअली ड्रिलिंग शुरू हो सकती है। टनल में सिलक्यारा छोर से फंसे मजदूरों तक पहुँचने के लिए अमेरिकन ऑगर मशीन के जरिए खुदाई करके रेस्क्यू पाइप डाले जा रहे थे। शुक्रवार यानी 24 नवंबर को मजदूरों की लोकेशन से महज 10 मीटर पहले मशीन की ब्लेड्स टूट गई थी। इस वजह से रेस्क्यू रोकना पड़ा था। मलबे में ड्रिलिंग मशीन का 13.9 मीटर लंबा ब्लेड फंसा था। इसे लेजर कटर और प्लाज्मा कटर से काटकर बाहर निकाला गया। वर्टिकल ड्रिलिंग मशीन ने शुक्रवार शाम साढ़े सात बजे तक पहाड़ से टनल में 1.2 मीटर की गोलाई में 19 मीटर बोर किया। इस रेस्क्यू ऑपरेशन का लीड कर रही एनएचआईडीसीएल के एमडी महमूद अहमद ने बताया कि ये मशीन 40 मीटर वर्टिकल ड्रिल कर सकती है। इसके बाद बड़ी मशीन काम करेगी। इसमें 100 घंटे तक लग सकते हैं।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।